जय माँ प्रकृति। दोस्तों, हम लोग हैं केले की फ़ील्ड में और यहाँ पर केले के पौधे जो लगे हुए हैं वो सात हज़ार पौधे हैं। डिस्टेंस की अगर बात करें तो यहाँ पर पाँच बाई छः का प्लाट लगा हुआ है, सॉरी छः बाई पाँच का। बोल सकते हैं, बोलने में दोनों में कोई दिक्कत नहीं है, पर यहाँ पर छः बाई पाँच इसलिए बोलते हैं कि ये वाला जो ड्रिप से ड्रिप वाला लाइन है ये छः फीट का है और पौधे से पौधे की जो डिस्टेंस वाला है ये पाँच फीट है, इसलिए इसे छः बाई पाँच का एरिया बोला जाता है। और पौधा जो लगा था यहाँ पर सत्रह जुलाई को लगा हुआ था और बहुत ही शानदार रिस्पॉन्स मिला है। आप देख पा रहे होंगे इसकी लाड भी काफ़ी अच्छी बन रही है, कलर भी अच्छा है और जो चलने की स्पीड है वो भी काफ़ी अच्छी है। यहाँ पर डिस्टेंस भी काफ़ी अच्छी मेंटेन हुई है, ये काफ़ी अच्छी मेंटेन हुई है। यहाँ पर भी आप देख पा रहे होंगे कि ये जो सिम्टम इसके हैं ये भी बहुत प्यारे सिम्टम है। पत्ते का जो पोंगा निकलता है ये भी काफ़ी अच्छा निकल रहा है और काफ़ी बड़ा पोंगा है। तो पत्ता नया जो आया है उसे पोंगा बोलते हैं। ये इस तरह की अवस्था होती है, इसे हमारे यहाँ की भाषा में पोंगा बोलते हैं। आपके यहाँ की भाषा में क्या बोलते हैं कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएँ। ऐसे भी अगर हम बात करें तो पत्ता काफ़ी लंबा पत्ता है, ये काफ़ी बड़ा पत्ता है। और पत्ते की जो चौड़ाई की बात करें तो ये चौड़ाई भी काफ़ी बड़ी चौड़ाई है, काफ़ी अच्छी चौड़ाई है, एकदम मस्त प्लाट चल रहा है। इसमें सबसे बड़ा एक माइनस है और कुछ प्लस है। तो कुछ प्लस क्या है कि मिट्टी यहाँ पर सपोर्टिव मिट्टी है, फर्टिगेशन इतना ज़्यादा अच्छा हुआ नहीं है अभी तक, तो ये मिट्टी के सपोर्ट से ही पौधा अच्छा चल पा रहा है। इसमें एक और चीज़ बहुत अच्छी दिख रही है कि यहाँ पर जो निंदाई करी हुई है इसके अंदर मैं आज जो बताने वाला हूँ ये हर किसान को अपनाना चाहिए और कोशिश करना चाहिए कि यहाँ पर जिस तरह से ये आप कचरा देख पा रहे हैं, ये कचरा पूरे खेत में ढेर ढेर की तरह होना चाहिए। तो यहाँ पर आप देखिए जादू, और ये आप देख पा रहे होंगे कि यहाँ पर ये जो रूट का स्ट्रक्चर है ये बहुत ही शानदार है। पूरी रन फीडर रूट है यहाँ पर, पूरी फीडर रूट ऊपर आ चुकी है एकदम वाइट वाइट बहुत ज़्यादा शानदार मात्रा में। तो इसे यहाँ से कार्बन का सपोर्ट इस कचरे से बहुत मिलने वाला है। कार्बन से जो ह्यूमस बनता है वो इस कचरे से जो ह्यूमस बनता है वो भी इसे बहुत अच्छे से मिलेगा। ये आप देखिए यहाँ पर पूरी वाइट वाइट रूट बहुत शानदार है। और इसमें एक और चीज़ बहुत अच्छी मिलती है कि नमी बहुत अच्छी बनी रहेगी लंबे समय तक। तो कोशिश करना चाहिए किसानों को कि इस तरह से जो निंदाई होती है ये पूरी की पूरी इस नाली में डाल दें। और एक और यहाँ पर माइनस आप देख पा रहे होंगे कि ये जो बेड बना है ये कर्व बेड है, पर बहुत छोटा सा बेड है। केवल यहाँ से पौधा ऊपर गांठ लगा हुआ है और इधर नाली स्लोप में है और इधर भी स्लोप में है और यहाँ पर बेड नहीं है, ये पूरा का पूरा फ्लड है। तो कोशिश ये करना चाहिए कि बेड फर्स्ट में ही जितना ज़्यादा अच्छा बड़ा फ्लड बेड बन जाए वो कर लेना चाहिए।
तो आपको और बहुत ज़्यादा अच्छा रिस्पॉन्स मिलता है। और ड्रिप ऐसी अवस्था में डबल इसलिए डालना है कि ये जब जुलाई में लगा है तो इसके बंच अप्रैल में हार्वेस्टिंग होगी, मई में हार्वेस्टिंग होगी और जब बहुत तेज धूप रहेगी, कड़क धूप रहेगी तो उस समय में बंच गिरने की अवस्था बहुत ज़्यादा बढ़ जाती है, क्योंकि केवल एक ड्रिप से पानी मेंटेन नहीं हो पाता है। तो कोशिश ये करना है, कोशिश नहीं करना है, करना ही है, यहाँ पर डबल ड्रिप करना है। और आप कुछ चीज़ें यहाँ पर नोटिस कर रहे होंगे, जैसे यहाँ पर सुअरों ने थोड़ा सा आतंक मचाया था तो कहीं कहीं पर गेप गेप हुई है और गेप को फील भी कर दिया था। तो फील करने के बाद भी कुछ चीज़ें हैं जिसको नोट करने की है और अप्लाई करना है बहुत ज़रूरी। तो यहाँ पर देख पा रहे होंगे इसकी लाट कमज़ोर है और पौधा थोड़ा छोटा है, जैसे एक और पौधा है ये वाला भी। <clears throat> अभी का जो ट्रीटमेंट है उससे पोंगा तो बहुत अच्छा निकला है, पर पत्ते कम निकले हैं। <clears throat> पत, सॉरी पत्ते भी अच्छे निकले हैं, पर इन दूसरे पौधों के कंपेयर में ये पौधा छोटा है। तो क्या करना चाहिए कि ये पौधा भी इनसे मैच कर लें। तो जब भी बेसल डोज डालें, यहाँ पर डबल साइड में, दोनों साइड में बराबर बेसल डोज देना है सबसे पहला। दूसरा, इसमें ये जो पोंगा होता है, इसमें पोंगा फिलिंग होती है, तो पोंगा फिलिंग में एक हज़ार पौधे पे 200 लीटर पानी और 200 लीटर पानी में 2 से 3 किलो कैल्शियम नाइट्रेट, 2 किलो तेरह जीरो पिस्तालीस, उसमें लेना है चिलेटेड जिंक 250 ग्राम से 300 ग्राम, और उसी में साथ में लेना है पोटेशियम ह्यूमेट या फिर अच्छा सा कोई कंपनी का ह्यूमिक एसिड, जिसकी मात्रा लेना है एकड़ के हिसाब से उसे कंपेयर कर ले कि ये कौन सा बेस्ट है आपके लिए। तो अगर पाउडर फॉर्म में लेने जा रहे हैं या 90 परसेंट वाला आता है तो 300 से 500 ग्राम के बीच में लेना है। इनको मिक्स करना है, अच्छे से घोल बनाना है और इस पोंगे में फील करना है। तो यहाँ से जब आप फील करेंगे तो ये पूरा का पूरा पोंगे में आप देख पा रहे होंगे, ये यहाँ पर पॉइंट जो होता है इसमें स्टोर होता है कुछ, फिर यहाँ पर स्टोर होगा, यहाँ पर स्टोर होगा, ऐसे स्टोर होते होते वो धीरे धीरे रूट में ही जाने वाला है। तो ये यहाँ जब इस, इसमें डालेंगे तो इसमें कुछ समय रहेगा, तो रहने से क्या होगा कि पत्ते से पूरा ये उठाने वाला है और जब उठेगा तो पौधे में बहुत मज़ा ला देगा। तो कोशिश करें कि इस अवस्था में अगर ऐसे छोटे पौधे हैं तो इनमें पोंगा फिलिंग जरूर कर दें। तो पोंगा फिलिंग करें किसमें, तो ये है सबसे बड़ा पौधा इसमें <clears throat> ये सब बड़े पौधे की अवस्था है और ये जो है ये पौधा छोटे पौधे की अवस्था में आता है और ये इससे भी छोटा है। तो कोशिश करना है कि इसमें पूरे पत्ते जल्दी से जल्दी निकले। तो इसमें पहला पोंगा फिलिंग इसमें करना है और इसमें भी करना है, पर इसमें सेकेंड टाइम में फिर से इसमें रिपीट करना है। तो ये ही कर सकते हैं। और इसके अलावा ये जो अवस्था है, इस अवस्था में सल्फ्यूरिक एसिड इसमें ड्रिप से दो लीटर प्रति हज़ार पौधे पर चलाना चाहिए। तो उससे क्या एक बड़ा बेनिफिट होगा कि पौधे का रूट का स्ट्रक्चर बहुत अच्छा बनेगा। और यहाँ पर आप देख पा रहे होंगे कि ये रूट कहीं सॉरी, ड्रिप चोक है। जैसे ये ड्रिप आप देख पा रहे हैं, ये पूरा का पूरा चोक है, यहाँ पर गीला भी नहीं है। तो गीला नहीं होने से इस पौधे का विकास कम होगा। बाद में कहेंगे कंपनी को दोष देते हैं, किसी भी कंपनी के पौधे में ऐसी गड़बड़ी आ रही है तो वहाँ पर इस तरह से भी कुछ ना कुछ माइनस हो सकता है। तो इसको अगर कवर करना है तो सल्फ्यूरिक एसिड चला दें, जिससे कि ये ड्रिप के जो चोकअप है ये पूरा ओपन हो जाएगा। और जिस तरह से ड्रिप चोक ओपन होगा उसी तरह से रूट का जो चोकअप होगा वो भी पूरा का पूरा ब्रॉड हो जाएगा, एकदम मस्त तरीके से फैलने लग जाएगा। अभी यहाँ पर आप देखिए कि ये पानी मेंटेन हो रहा है, तो यहीं के पौधे को देखिए, नीचे का इसका जो बेस है वो बहुत शानदार बन रहा है। और ये शानदार तो बना है, पर ये फ्लड बेड अगर होता तो यहाँ तक मिट्टी होती। अभी यहाँ से ये ओपन हो गया है पूरा, तो ये ओपन नहीं होना चाहिए, कोशिश ऐसी होनी चाहिए। ये गिरपड़ की जो समस्या आती है वो इसी वजह से आती है। तो कोशिश करें कि यहाँ तक का बेड इसका पूरा बना दे पहली ही बार में, और इस तरह से अगर लगाते हैं तो बहुत ज़्यादा अच्छा रिस्पॉन्स मिलता है। अभी यहाँ पर भी देखिए आप, ये पौधा भी कमज़ोर है, तो ये कमज़ोर रहने के पीछे एक, एक जो बड़ा कारण मैंने बताया ड्रिप चोकअप का। तो ये चोक अगर नहीं होगी तो पौधा, पौधे, हर पौधे के पास एक जैसा पानी मिलेगा। कई सारे किसानों के यहाँ पे इस तरह से डॉट्स दिखाई देते हैं। ये वाले जो डॉट्स होते हैं ये कोई बीमारी नहीं है, कोई फंगस नहीं है, ये इल्ली की वजह से होता है। इल्ली इनको खा चुकी है और खा के स्प्रे हो चुका है, इस वजह से ये ख़त्म भी हो गई है। तो ये समय समय पर देखते रहें, फील्ड में घूमते रहें और इसके ऊपर इस तरह से स्प्रे करवा दें ताकि ये इल्ली ख़त्म हो जाए। और इसके अलावा ड्रिप से भी एक हज़ार पौधे पर इस अवस्था में फास्फोरिक एसिड एक हज़ार पौधे पर एक लीटर 200 लीटर पानी में घोल बनाकर देना है। उसके साथ चौबीस चौबीस जीरो दस किलो छः से आठ किलो और मैग्नीशियम सल्फेट तीन किलो, इनको अच्छे से मिक्स करना है और बाई ड्रिप रन करना है। तो ये जैसे ही ड्रिप में जाएँगे, पौधे के पास जाएँगे तो पूरा का पूरा पौधे को सपोर्ट करेंगे। अभी यहाँ से आप देखिए, ये तो पौधा छोटा है, गैप फिलिंग में आया था, और ये पौधा भी छोटा है। इसके बाद वाला जो वो पौधा है वो काफ़ी अच्छा बड़ा है, और फिर ये पौधा जो चौथे नंबर का है ये फिर से छोटा है। वहाँ पर आप देखेंगे, गौर करेंगे थोड़ा सा तो मिट्टी सूखी सूखी सी है। उसके पीछे रीज़न है कि ड्रिप चोक है वहाँ पर, और ड्रिप का चोक अगर, चोकअप अगर ख़त्म नहीं हुआ तो ये जो पौधे में गड़बड़ी आनी है वो ज़्यादा ही आएगी। तो कोशिश करें कि महीने में एक बार तो कम से कम सल्फ्यूरिक एसिड ड्रिप से रन कर ही दें। तो आपको किसी तरह की कोई समस्या नहीं मिलने वाली है। और बाकी प्लाट बहुत अच्छा है, ऑल ओवर ग्रोथ बहुत ही शानदार है। इसका जो नया पत्ता आ रहा है वो भी बहुत अच्छा आ रहा है, कोई टेढ़ा मेढ़ा या किसी फर्टिलाइज़र की कमी सी दिखाई नहीं दे रही है। दोस्तों, आपका अनुभव क्या बोलता है कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएँ और हमारे चैनल को लाइक, शेयर, सब्सक्राइब ज़रूर करें ताकि आने वाले टाइम में और भी जो अच्छी जानकारी है वो आप लोगों तक पहुंचती रहे। धन्यवाद।